तो फ्रेंड्स, आपने भी Two step verification को अनेबल किया था एंड अब यहाँ पे बैक आने के बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड बताया जा रहा है एंड यहाँ पे Two step verification pin का पासवर्ड आपको पता नहीं है, मतलब फॉरगेट करना चाहते हो एंड फॉरगेट करना भी चाहते हो तो वहाँ पे ईमेल एड्रेस का एक अलग सा बैकअप आता है, तो वहाँ पे भी वो भी तरीका काम नहीं कर रहा है। तो स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि कैसे आप बड़ी आसान से Two step verification pin को फॉरगेट कर सकते हो ईमेल एड्रेस ना होने के बाद भी। ध्यान से वीडियो को देखिए, वीडियो हेल्पफुल लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। वीडियो देखते देखते कोई भी प्रॉब्लम आती है निसंकोच कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। कमेंट करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर ज़रूर क्लिक करना। तो चलिए ज़्यादा समय व्यतीत ना करते हुए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला तरीका फ्रेंड्स, यहाँ पे WhatsApp ओपन करने के बाद Two step verification pin यहाँ पे मांग रहा है। तो पहला यहाँ पे आपको क्या करना है, फॉरगेट पिन का ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है, तो सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे टर्न ऑफ का ऑप्शन आपके सामने आ जाता है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पे सिंपली चेक करना है आपका WhatsApp का two step verification turn off हो रहा है या नहीं हो रहा है। वैसे टर्न ऑफ नहीं हो रहा है तो सिंपल है, आपने अपने WhatsApp को क्लियर कैश या क्लियर डाटा किया होगा। तो इस स्थिति में आपको क्या करना है, सिंपली WhatsApp को ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो स्टार्टिंग में आता है एग्री एंड कंटिन्यू, इसके ऊपर क्लिक करना है। जो आपका मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे आपको डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करके आगे की प्रोसेस हमें कंप्लीट करनी है। मतलब जो ओटीपी आता है वो वेरीफाइड ऑटोमेटिकली हो जाता है। अब यहाँ पे आ जाता है Two step verification का ये वाला प्रॉब्लम। अब यहाँ पे ही मेन प्रॉब्लम आ जाती है एंड यहाँ से टर्न ऑफ नहीं होता है। मतलब यहाँ पे हम जैसे पासवर्ड कोई डाल देते हैं तो पासवर्ड यहाँ पे इनकरेक्ट बता रहा है, आप देख सकते हो इनकरेक्ट पिन ट्राई अगेन। अब यहाँ पे सिंपली ओके करना है।
तो एंड की प्रोसेस देखने से पहले पहला तरीका ध्यान से देखिए। पहला तरीका यहाँ पे आपको क्या करना है, फॉरगेट पिन के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे सेंड ईमेल के ऊपर क्लिक करना है। अब सेंड ईमेल के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको पता नहीं चलने वाला है कि कौन सा आपने ईमेल रजिस्टर किया था। तो ऐसी स्थिति में अपने फ़ोन में, अपने फैमिली या फ्रेंड के फ़ोन में यहाँ पे ईमेल ओपन करके, जीमेल ओपन करके ईमेल्स आपको एक एक चेक करने हैं। तो एग्जांपल यहाँ पे ईमेल को मैं यहाँ पे चेंज कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप में ही मुझे यहाँ पे ये वाला ईमेल शो हो रहा है। वैसे अगर आपको ईमेल शो नहीं हो रहा है तो ऐसे में आपको क्या करना है, थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको ऑल मेल के ऊपर क्लिक करना है, या थ्री लाइन के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे आपको स्पैम फोल्डर भी चेक कर लेना है। तो कई सारे ईमेल यहाँ पे भी जाते हैं एंड WhatsApp के अगर स्पैम फोल्डर में आपने मूव किए ऑलरेडी पहले तो वो स्पैम फोल्डर में ही जाएंगे। तो यहाँ पे चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी आपको मिल सकते हैं। तो सीधे पॉइंट की बात करते हैं, इस तरह का ईमेल आपको शो होने वाला है। तो ईमेल के ऊपर सिंपली क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे रिसेंट लिंक आ जाएगी, तो सिंपली इस वाले लिंक के ऊपर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे सिंपली कंफर्म का बटन आपको दिखाया जाएगा, तो सिंपली इस वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है एंड वन क्लिक में आपका बढ़िया आसान से यहाँ पे Two step verification रिमूव हो जाएगा, reset हो जाएगा। अब आप डायरेक्टली WhatsApp ओपन कर सकते हैं। ओपन करेंगे तो यहाँ पे बिल्कुल भी आपको Two step verification डालने के लिए नहीं बोला जाएगा।
मतलब सिंपली यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करके आगे की प्रोसेस कंप्लीट करके व्हाट्सअप को कम्प्लीटली ओपन कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं।
चलिए फॉरगेट पिन के ऊपर क्लिक करने के बाद भी सेंड ईमेल के ऊपर क्लिक करने के बाद ईमेल नहीं आ रहा है या ईमेल आपके पास है ही नहीं, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है फ्रेंड्स, सेकंड तरीके का यूज़ करना है। तो यहाँ पे आने के बाद थ्री डॉट के ऊपर आपको क्लिक करना है, हेल्प के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे हेल्प के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे इस तरह का एक रिपोर्ट आपको लिखना है। तो यहाँ पे मैंने लिख दिया I have forget the two step verification pin on my WhatsApp number, please remove my WhatsApp two step verification, इतना ही लिखना है। उसके बाद जो प्रॉब्लम का स्क्रीनशॉट आपके पास होगा तो उससे यहाँ पे आपको ऐड करना है। फ्रेंड्स स्क्रीनशॉट ऐड करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे आने के बाद this doesn't answer my question इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे ईमेल के ऊपर मतलब जीमेल के ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपका रिपोर्ट यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ आ जाएगा। अब यहाँ पे सिंपली, अ, सेंड के ऊपर क्लिक करके ईमेल को सेंड करना है। तो मेरा ईमेल मैंने सेंड कर दिया है। तो ईमेल सेंड करने के बाद आपके सामने ये वाला ईमेल आ जाएगा व्हाट्सअप की तरफ से। तो यहाँ पे ईमेल तो आ गया है। तो यहाँ पे चलिए हम नीचे आ जाते हैं और देखते हैं व्हाट्सअप ने क्या बताया है। तो व्हाट्सअप यहाँ पे साफ-साफ बता रहा है कि आप यहाँ पे अभी सेवन डेज़ के लिए वेट करें, उसके बाद आप अपने पिन को reset कर पाएंगे। अब सेवन डेज़ के बाद क्या आता है जो आपको आगे मैं स्क्रीन के ऊपर बता देता हूँ।
अब सात दिन होने के बाद गारंटेड आपको फॉरगेट पिन के ऊपर क्लिक करने के बाद ये वाला ऑप्शन आ जाएगा, मतलब reset अकाउंट वाला ऑप्शन। इस वाले ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद reset अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पे थोड़ी देर वेट करना है। वेट करने के बाद डायरेक्टली वो रिमूव हो जाएगा, Two step verification reset हो जाएगा। अब यहाँ पे सिंपली कंटिन्यू पर क्लिक करना है, आगे की प्रोसेस कंप्लीट करनी है। जो जो भी प्रोसेस आती है व्हाट्सअप वेरीफाई करते समय आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, डायरेक्टली आपका व्हाट्सअप ओपन हो जाएगा। फिर भी प्रॉब्लम आ रही है या अभी आपको कुछ और सॉल्यूशन जानना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वैसे वीडियो को सेव करके रख सकते हैं, सात दिन के बाद फिर से काम आने वाला है। एंड वैसे वीडियो देखते देखते अभी आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कर सकते हैं। उस प्रॉब्लम के रिलेटेड वीडियोज़ या डायरेक्टली आपको कुछ वहाँ पे ही रिप्लाई दे देंगे। अब जाते जाते प्लीज़ प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना। जाते जाते किसी को कोई भी अकाउंट रिकवर करना है, किसी को भी, आपके फ्रेंड को या किसी को भी, ये इस चैनल को ज़रूर सजेस्ट करना या स्क्रीन के ऊपर की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अत्यंत आभारी वीडियो देखने के लिए। Thank you.